Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर दीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Order और Ranking का Part-3, ठीक है। पार्ट वन और पार्ट टू में मैंने आप लोगों के साथ क्वेश्चन डिस्कस किए थे और कुछ कॉन्सेप्ट डिस्कस किए थे, ठीक है। आपने अगर अभी तक ये वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा। आज हम Part-3 पढ़ने वाले हैं, जिसमें मैं आप लोगों को पिछली क्लास में जो हमने क्वेश्चन किया था इंटरचेंज वाले, उसका ही ट्रिक से एक दो क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगी और कुछ नए क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन ये रहा, क्या लिखा है, in a row Ram is seventeen from the left and Shyam is fifteen from the right, ठीक है। हिंदी इंग्लिश दोनों में है, आपको जिस लैंग्वेज पे इजी लगे आप उससे समझने की कोशिश कीजिएगा। क्या बोल रहा है कि एक पंक्ति में राम क्या है, बाएं साइड से सेवनटीन नंबर पे है और श्याम क्या है, दाएं साइड से फिफ्टीन नंबर पे है, ठीक है। When they are interchange their position, जब वो परस्पर अपने स्थान को बदल लेते हैं, then Ram becomes thirty second from the left, तो राम क्या हो जाता है, बाएं से बत्तीसवां हो जाता है, ठीक है। तो क्या पूछा इसमें, दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक तो पूछा है कि श्याम की राइट साइड से पोजीशन कितनी है इंटरचेंज के बाद और टोटल स्टूडेंट, ठीक है। तो हम अपनी ट्रिक से ही बताएंगे। तो हमारी ट्रिक कैसी थी, सबसे पहले मुझे क्या लिखना है, राम और श्याम, ठीक है। मैंने राम और श्याम लिख लिया। राम क्या बोला, राम लेफ्ट से कितना है सेवनटीन और श्याम राइट से कितना है फिफ्टीन, ठीक है। इतना हो गया। अब क्या करेंगे हम, इंटरचेंज देयर पोजीशन बोल रहा है। इंटरचेंज करने के बाद राम कितना आ जाता है लेफ्ट से ही थर्टी सेकेंड, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ आने में प्लस हुआ है कि माइनस हुआ है, तो प्लस हुआ है। सत्रह से बत्तीस हो गया, मतलब बढ़ गया। और कितना बढ़ा है, तो बत्तीस में से जब हम सत्रह माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह, मतलब कितना बढ़ा है पंद्रह से बढ़ा है, ठीक है। अब जब इस साइड पे पंद्रह बढ़ा है राम के साइड पे, तो हम क्या करेंगे, श्याम के साइड पे भी पंद्रह बढ़ा देंगे, ठीक है। पंद्रह और पंद्रह कितने हो गए तीस, ठीक है। तो श्याम की राइट साइड से पोजीशन कितनी आ गई तीस, ठीक है। इस ट्रिक को मैंने डिटेल में कल डिस्कस किया था Order और Ranking के पार्ट टू में। अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। इसका मैंने basic से भी सॉल्व करना बताया था और ये हमारी ट्रिक से हमने सॉल्व किया, ठीक है। राइट साइड से पोजीशन कितनी आ गई थर्टी आ गई, ठीक। तो पहले का आंसर क्या आ जाएगा मेरा थर्टी, ठीक है। अब दूसरा से कैसे बताएंगे हम, दूसरा क्या रहता है, total is equal to left plus right minus one तो रहेगा ही, और क्या हो जाएगा प्लस माइनस डिफरेंस, ठीक है। अब क्या होगा, लेफ्ट साइड से राम की कितनी थी सेवनटीन, राइट साइड से श्याम की कितनी थी फिफ्टीन, माइनस वन, अब प्लस आएगा कि माइनस, तो हमारा क्या हुआ था प्लस फिफ्टीन हुआ था। प्लस फिफ्टीन कैसे हुआ था, जब हमारा सेवनटीन से थर्टी टू आ गया था तो बढ़ा कितना था ये फिफ्टीन, ठीक है। साथ में से दो गया, सॉरी बारह में से सात गया पाँच और तीन में से दो गया एक, तो बढ़ा कितना, पंद्रह से बढ़ा तो हमने प्लस फिफ्टीन लिख लिया, ठीक है। अभी क्या हो जाएगा, सत्रह में से हम एक माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा सोलह, और पंद्रह और पंद्रह कितने आ गए तीस, ठीक है। तीस और एक चालीस और छः छियालीस, तो टोटल कितने स्टूडेंट आ गए मेरे फोर्टी सिक्स। तो दूसरे का आंसर क्या हो जाएगा फोर्टी सिक्स। ये हमारी ट्रिक, इस ट्रिक से हम बहुत ही आसानी से इसे सॉल्व कर सकते हैं, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आप लोग को समझ आ गया और इस टाइप के अगर आप क्वेश्चन आएगा तो आप इजीली सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन भी देखते हैं हम इसी टाइप का, ठीक है। तो ये दूसरा क्वेश्चन ये रहा, क्या बोल रहा है, इनर संता इज़ एटी नाइन्थ, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, डायरेक्ट लिखती हूँ, संता कहाँ से बोल रहा है, राइट से एटी नाइन बोल रहा है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, बनता है वो क्या है, कहाँ से है, लेफ्ट से कितना है फिफ्टी टू है, ठीक है। क्वेश्चन से आप देख पा रहे होंगे लेफ्ट से क्या है फिफ्टी टू है। When they are interchange their position, अब दोनों बदल लेते हैं तो बनता होता है, बनता क्या करता है, या बनता बिकम्स थर्टी सेवन, ठीक है। बनता क्या हो जाता है, लेफ्ट से थर्टी सेवन हो जाता है, ठीक है। तो क्या पूछा है अब इसमें भी संता की राइट से पोजीशन और टोटल पूछा है, ठीक है। अब कैसा होगा, अब इस साइड में बनता का हम लेंगे लेफ्ट लेफ्ट माइनस हो जाएगा, ठीक है। बावन से सैंतीस कैसे आया, बावन से सैंतीस कैसे आया, जब कुछ कम हुआ होगा तो यहाँ पे हम क्या लेंगे, माइनस लेंगे, ठीक है। बाकी में दो क्वेश्चन में हमारा बढ़ रहा था, एक आज के क्वेश्चन रहे, कल के क्वेश्चन में हमने प्लस वाले किए थे, ये क्या है माइनस वाला है, ठीक है। कैसे पता चला बावन में से सैंतीस कैसे आया, जब कुछ माइनस हो जाएगा तो कितना माइनस हुआ, तो बारह में से सात गया तो पाँच, पाँच में से चार गया तो एक, ठीक है। इसमें क्या हो गया माइनस फिफ्टीन हो गया, माइनस फिफ्टीन हुआ। तो अब क्या करूँगी मैं, जब बनता कि मैं माइनस फिफ्टीन हो रहा है तो इसके में भी माइनस फिफ्टीन कर दूँगी, संता के में भी, ठीक है। तो नौ में से पाँच गया चार, आठ में से एक गया सात, ठीक है। तो इसकी पोजीशन क्या आ गई, पोजीशन क्या आ गई राइट साइड से सेवेंटी फोर, ठीक है। पोजीशन क्या आई राइट साइड से सेवेंटी फोर। अब क्या करूँगी मैं, पहले का आंसर तो मेरा आ गया सेवेंटी फोर और ये डिफरेंस कितना आया माइनस फिफ्टीन। तो अब मैं दूसरा क्वेश्चन कैसे बनाऊंगी, पहला का आया मेरा सेवेंटी फोर, दूसरा क्वेश्चन का कैसे बनाऊंगी मैं, total is equal to left plus right minus one plus minus difference, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, लेफ़्ट से कितना है तो लेफ़्ट से बनता कितना था फिफ्टी टू था, राइट से संता कितना है एटी नाइन है, ठीक है, माइनस वन और माइनस फिफ्टीन। अब माइनस फिफ्टीन क्यों आया, क्योंकि फिफ्टी टू में से थर्टी सेवन माइनस हो गया तो माइनस फिफ्टीन आया, ठीक है, क्योंकि कम हुआ था, पहले बावन था फिर वो कितना आ गया सैंतीस आ गया तो माइनस हुआ और कितना माइनस हुआ फिफ्टीन, इसलिए क्या आ गया माइनस फिफ्टीन आ गया, ठीक है। इतनी बात समझ आई। अब क्या होगा, अब क्या करूँगी मैं, ये फिफ्टी टू है, ये माइनस एटी नाइन है, ये माइनस वन है, ये माइनस फिफ्टीन है, तो नवासी में से एक गया, एटी एट ले लेती हूँ एक, ठीक है। और फिफ्टी टू में से फिफ्टीन गया तो फिफ्टी टू में से फिफ्टीन माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, बारह में से पाँच गया सात, पाँच में से दो गया तीन, प्लस थर्टी सेवन, तो आंसर कितना हो जाएगा, आठ और सात पंद्रह की पाँच, कैरी आई वन, आठ और तीन ग्यारह और एक बारह, कितना हो गया एक सौ पच्चीस, ठीक है। कितना आया, एक सौ पच्चीस आ गया। तो टोटल स्टूडेंट कितने आ जाएंगे, एक सौ पच्चीस, और संता की राइट साइड से पोजीशन कितनी हो जाएगी, सेवेंटी फोर, सॉरी संता, संता की लेफ्ट साइड से ना, संता की राइट, क्या पूछा है क्वेश्चन में, संता की राइट साइड से, हाँ संता की राइट साइड से कितनी होगी, सेवेंटी फोर आ गई, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं एक नए टाइप के क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री ये रहा आप लोगों के सामने, क्या लिखा है, in a row Mahi is twelve to the right of Kuhu, ठीक है। माही क्या है, कुहू के ट्वेल्थ राइट पे है, और हु इज़, हु किसके लिए यूज़ हो गया, कुहू के लिए। जो यहाँ पे किसके लिए यूज़ हुआ है, जो क्या है कुहू के लिए यूज़ हुआ है हिंदी में। Who is twenty five from the right, then what is the rank of Mahi from right side of the row. अब इसको basic से कैसे बनाएंगे, एक रो ड्रॉ कर लेंगे हम, ये हमारा लेफ्ट साइड है, ये हमारा राइट साइड है, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। अब क्या करना है, इतना तो हमें सब में ही करना है। अब क्या करना है, आगे क्या बोल रहा है कि माही क्या है, कुहू के ट्वेल्थ राइट पे है, ठीक है। ये मान लो कुहू है, इसके ट्वेल्थ राइट पे, मतलब इलेवेंथ लोग बीच में होंगे, इलेवन लोग, तो ट्वेल्थ नंबर पे कौन आ जाएगी, माही आ जाएगी, ठीक है। ये इलेवन, एक दो तीन चार ऐसे करके लोग होंगे, तो मैंने डायरेक्ट लिख लिया इनके बीच में कितने लोग हैं, इलेवन लोग हैं, और ये माही आ गई ट्वेल्थ नंबर पे। कुहू के, कुहू के ट्वेल्थ नंबर पे कौन है, माही, तो इलेवन बीच में आ गई और ट्वेल्थ नंबर वाली कौन आ गई, माही आ गई, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, कुहू के राइट पे मैंने माही ले लिया है ट्वेल्थ नंबर पे। अब क्या बोल रहा है, कुहू क्या है, राइट से ट्वेंटी फाइव नंबर पे है। अब कुहू क्या है, कुहू राइट से कितने नंबर पे है, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। कुहू राइट से आ गई मेरी ट्वेंटी फाइव नंबर पे। तो अब क्या पूछ रहा है कि माही का जो रैंक है राइट साइड से कितना है, ठीक है। तो राइट साइड से ही पच्चीस है और कुहू, कुहू का राइट साइड से पच्चीस है, और कुहू का ही, कुहू के ट्वेल्थ नंबर पे कौन है, माही है। तो मैं डायरेक्ट क्या करूँगी, राइट से ट्वेल्थ ले लूँगी, ठीक है। मान लो कुहू को मैंने ट्वेल्थ नंबर पे राइट पे रख दिया, तो कुहू की पोजीशन ट्वेंटी फाइव हो गई एक बार, और कुहू की माही की जगह पे मैंने कुहू को रख दिया तो कितना आ गई, राइट साइड से ट्वेल्व आ गई, ठीक है। राइट साइड से ही ट्वेंटी फाइव है और राइट साइड से ही इसके राइट पे ट्वेल्व है, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, पच्चीस में से बारह गया तो तेरह, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, तेरह आ जाएगा, ठीक है। एक बार और बता देती हूँ मैं, मैंने कहा ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है, ये कुहू है, ये माही है। कुहू है ये, कुहू के ट्वेल्थ राइट पे कौन है, माही है, ठीक है। यहाँ बीच में ग्यारह लोग हैं, ठीक है, और बारहवें नंबर पे कौन है, ये है माही, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि कुहू का जो पोजीशन है राइट साइड से कितना है, ट्वेंटी फाइव है, तो कुहू राइट से आ गई ट्वेंटी फाइव। या तो अब आप ऐसे काउंट कर लीजिए कि माही राइट से कितनी आ जाएगी, तो ग्यारह लोग हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और ये बारह, ठीक है। तो या तो पच्चीस के बाद चौबीस तेईस बाईस इक्कीस बीस उन्नीस अट्ठारह सत्रह सोलह पंद्रह चौदह और ये तेरह, ऐसे काउंट कर लो। या फिर कैसे करेंगे हम डायरेक्ट काउंट करने की बजाय, ये राइट साइड से क्या पूछा है, ये राइट साइड से कुहू ट्वेंटी फाइव आ गई और कुहू के ही राइट पे कौन है, ट्वेल्थ पे माही है, तो ट्वेल्थ पे माही है तो डायरेक्ट ट्वेल्व माइनस कर देंगे तो माही का रैंक निकल जाएगा राइट से, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, थर्टीन। ये हमारी शॉर्टकट ट्रिक है, उम्मीद है कि ये आप लोगों को पसंद आई होगी, ठीक है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। इसका आंसर क्या हो जाएगा, थर्टीन, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, थर्टीन। तो चलिए बढ़ते हैं अब हम हमारे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in a row of a class Raj is seventeen from the top and Tina is six from the top in girls and boys, ठीक है। अब एक कोई क्लास है, ठीक है, उसमें स्टूडेंट्स होंगे, स्टूडेंट्स में गर्ल्स होंगे और बॉयज़ होंगे, ठीक है, गर्ल्स होंगे और बॉयज़ होंगे। अब क्या बोल रहा है कि राज क्या है गर्ल्स और बॉयज़ में, गर्ल्स और बॉयज़ में राज क्या है, राज है सेवनटीन्थ, ठीक है, कहाँ से है, टॉप से है। और टीना क्या है, ये टीना है मान लो, टीना क्या है, सिक्स्थ है, कहाँ से है, टॉप से है, ठीक है। ये टीना और राज हो गए। और क्या बोल रहा है, in the row Raj is eleventh from the top only in boys. ये तो गर्ल्स और बॉयज़ के रो में आ गए दोनों। अब ओनली इन गर्ल्स में क्या बोल रहा है, गर्ल्स और ओनली बॉयज़, ठीक है, ओनली गर्ल्स और ओनली बॉयज़ आ जाएगा। ओनली बॉयज़ में राज क्या है, इलेवन नंबर पे है, बॉय में राज क्या है, इलेवन नंबर पे है टॉप से, ठीक है। और क्या बोल रहा है कि and Tina is fourth from the top only in girls. Tina क्या है, टीना है ये, ठीक है, टॉप से कितनी है, फोर्थ रैंक पे है टॉप से, ठीक है। ये टीना आ गई, फोर्थ टॉप से है ये, सिर्फ लड़कियों के में। एक बोला लड़के और लड़कियों के में राज इतने नंबर पे था, टीना इतने नंबर पे थी। एक बोल रहा है कि गर्ल्स में टीना इतने नंबर पे है और एक में बोल रहा है बॉयज़ में राज इतने नंबर से, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अभी मैंने कुछ किया नहीं है, सिर्फ क्वेश्चन जो बोल रहा है उसकी इन्फॉर्मेशन को मैं लिख रही हूँ, ठीक है, बाकी अभी मैंने कुछ भी नहीं किया है। क्या बोल रहा है, in the row of girls and boys Raj is eighty six from the other side. Other side मतलब राज की बात हो रही है गर्ल्स और बॉयज़ में। क्या बोल रहा है, In the row of girls and boys, मतलब इस वाली रो की बात हो रही है। क्या बोल रहा है, राज क्या है, राज की बात हो रही है। राज क्या बोल रहा है, 86 है, कहाँ से, अदर साइड से। अदर साइड मतलब एक टॉप है तो दूसरा क्या हो जाएगा, बॉटम हो जाएगा, ठीक है। ये आ गया राज, ठीक है। और क्या बोल रहा है, Tina is eleventh from the other side only in girls. अब टीना गर्ल्स और बॉयज़ में नहीं बोल रहा है, टीना क्या बोल रहा है, ओनली इन गर्ल्स। टीना क्या है, गर्ल्स में क्या है, अदर साइड मतलब बॉटम से कितना रैंक है इसका, इलेवन रैंक है, ठीक है। इतना लिख लिया मैंने। अब क्या बोल रहा है, इतना हो गया। अब ये इतनी इन्फॉर्मेशन दे दी है, अब इससे क्या पूछेगा हमें, क्वेश्चन पूछेगा। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, क्या बोल रहा है, total number of boys in the row, पहला क्वेश्चन। दूसरा question total number of girls in the row, ठीक है। तीसरा question total number of students in the row, मतलब एक बार टोटल गर्ल और बॉय पूछा है, एक बार सिर्फ बॉय पूछ रहा है, एक बार सिर्फ गर्ल पूछ रहा है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, डिफरेंस बिटवीन गर्ल्स और बॉय, और इन दोनों का डिफरेंस पूछ रहा है, ठीक है। तो अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, क्या बोल रहा है, राज सेवनटीन है टॉप से और राज बॉटम है एटी सिक्स, ठीक है, बॉटम से एटी सिक्स है। तो अब मैं क्या करूँगी, टॉप और बॉटम वही लेफ्ट और राइट जैसा हो गया। तो टोटल हम कैसे निकालते थे, एक मिनट, टोटल हम कैसे निकालते, total is equal to left plus right minus one करते थे। तो इसमें भी हम कैसे करेंगे, top plus bottom minus one कर देंगे, ठीक है। तो ये कैसे निकल जाएगा, एटी सिक्स, एटी, एटी सिक्स और सेवनटीन को ऐड कर लेंगे तो सात और छः तेरह की तीन, कैरी आई वन, आठ और दो दस, तो एक सौ तीन हो गया ये। एक सौ तीन में से अब एक माइनस कर दूंगी तो क्या हो जाएगा, एक सौ दो। तो टोटल स्टूडेंट्स कितने आ गए मेरे, वन ज़ीरो टू, ठीक है। टोटल स्टूडेंट्स कितने आ गए, वन ज़ीरो टू, ये टोटल स्टूडेंट आ गए मेरे, ठीक है। अब क्या करूँगी मैं, टोटल स्टूडेंट, एक तो ये तीसरा नंबर वाला क्वेश्चन था उसका आंसर आ गया हमारा वन ज़ीरो टू। अब एक दिख रहा है मुझे टोटल गर्ल्स का मैं निकाल सकती हूँ, कैसे निकाल सकती हूँ, क्योंकि इसका भी टॉप और बॉटम दिया हुआ है। अब मैं क्या करूँगी, वैसे टॉप बॉटम माइनस वन, तो ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह में से एक गया तो चौदह, तो टोटल गर्ल्स कितनी आ गई मेरी, चौदह। पता चला ये कैसे आया, ग्यारह और चार पंद्रह हो गया, ये चार है ये ग्यारह है, तो ग्यारह और चार पंद्रह हो गया, माइनस वन कर दी तो टोटल गर्ल्स कितनी आ गई, फोर्टीन आ गई, ठीक है। टोटल गर्ल्स कितनी आ गई, फोर्टीन आ गई। गर्ल्स आई फोर्टीन, टोटल आया वन ज़ीरो टू। अब बॉयज़ निकल जाएगा। अब बॉयज़ कैसे निकालेंगे, टोटल, टोटल कैसे बनता है, गर्ल्स और बॉयज़ से बना। एक क्लास में कितने लोग हैं, वन ज़ीरो टू। मान लो आप किसी क्लास में पढ़ते हो, आपकी क्लास में एक सौ दो बच्चे हैं, उसमें से आपकी क्लास में चौदह सिर्फ लड़कियां ही हैं, तो लड़के कितने बचे, तो एक सौ दो में से जब हम चौदह माइनस कर देंगे तो कितने बच गए हमारे, लड़के लड़के बच गए उतने। तो एक सौ दो में से मैं फोर्टीन माइनस कर देती हूँ, बारह में से चार गया आठ, दस में से दो गया आठ, तो कितने बचे, लड़के कितने आ गए, एटी एट आ गए, ठीक है। लड़के कितने आए, एटी एट आ गए लड़के।
गर्ल्स पता चल गए, बॉयज़ बॉयज़ पता चल गए और लड़के पता चल गए। अब क्या पूछा है एक क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा, total number of boys in the row, तो एटी एट आ जाएगा, ठीक है। दूसरा question total number of girls in the row, तो फोर्टीन आ जाएगा, ठीक है। और क्या बोलेगा तीसरा, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो वन ज़ीरो टू आ जाएगा, ठीक है। अब क्या पूछा चौथा क्वेश्चन, डिफरेंस बिटवीन गर्ल्स और बॉय, तो अब बॉयज़ भी पता है आपको और गर्ल्स भी पता है, तो आप डिफरेंस निकाल सकते हो, ठीक है। कैसे निकालेंगे हम डिफरेंस, कैसे निकालेंगे, यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ, बॉयज़ हैं एटी एट, गर्ल्स हैं फोर्टीन, तो इन दोनों को माइनस कर देंगे तो डिफरेंस निकल जाएगा। आठ में से चार गया चार, आठ में से एक गया सात, तो आंसर कितना आ जाएगा इसका सेवेंटी फोर, ठीक है। तो पहले का आंसर हो गया हमारा बॉयज़ का एटी एट, दूसरे का आंसर हो गया हमारा गर्ल्स का फोर्टीन, तीसरे का आंसर हो गया टोटल का वन ज़ीरो टू और चौथे का आंसर हो गया सेवेंटी फोर, डिफरेंस का बॉयज़ और गर्ल्स का, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि ये आप लोगों को पसंद आया होगा और आज की क्लास अब हम यहाँ पे एंड अप करते हैं। अगली क्लास में मैं आप लोगों को ओवरलैपिंग वाले क्वेश्चन सिखाऊंगी, ठीक है। ओवरलैपिंग वाले क्वेश्चन हम करेंगे। ओवरलैपिंग क्या होता है ये मैं कल आप लोगों से डिस्कस करूंगी। ओवरलैपिंग में बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, पर हम इसको सिर्फ तीन चार ऐसे फॉर्मूले पढ़ेंगे जिससे कि ये चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। हमें और कुछ भी जानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस कुछ तीन चार फॉर्मूले रहेंगे, ट्रिक्स रहेंगी जिससे कि बहुत ही ईजिली ये हम पढ़ लेंगे, ठीक है। तो कल की क्लास में मैं ओवरलैपिंग पढ़ाऊंगी। आज की क्लास को हम यहाँ पे एंड अप करते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये सेशन आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। चलिए क्लास को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.